हाई फ्रेंड्स वेल्कम तो माई यूट्यूब चैनल तो फ्रेंड्स मैंने आज कबुतर खोले और शिक्रे ने आपना कमाल दिखा दिया है यह आप देख सकते हैं सारे कबुतर ऊपर बैढ़ गए और कुछ आस्मान में उट रहे हैं कुछ नीचे दानक खा रहे हैं तो यह आप चेक कर सकते हैं मैं कुछ सीटी बजाता हूं तक यह नीचे आजाए हाई फ्लायर नीचे आगया सीटी बजाते ही यह आके हाई फ्लायर कबुतर है बाकी भी सारे आ रहे हैं कुछ नए कबुतर के हैं जिनके मैंने पर खोलेते हैं वो उपर बैठे हैं अभी मैंने दो तीन दिन की बाद में वीडियो बना रहा हूं और दो तीन दिन के बाद ही मैंने कबुतर भी खोले हैं तो यह कबुतर उपर बैट गए अभी यह नीचे आएंगे तो वो सामने का उदर हाँ ये आगया है ये वाला आप शॉप करें एक चित्रा भी आगया ये बागी सारे का पुतर भी दाना उठा रहे है कुछ उपर बैठे है आप देख सकते हैं अब ये सारे आएंगे ये हाई फ्रायर का प्यार है ये फीमेल बैट्रीज है और मेरे से पहले बैठ गया था सारे फैंसी कबुतर भी ओपर बैठे है जो लके कबुतर है और ये नीचे एक आ रहे है एक एक करके और मैंने आज कबुतर को गरम पानी डाला है अगर नहाना हुआ तो नहा भी लेंगे और नहा दाना पानी तो उठा ही देंगे और पानी नीम गरम होना चाहिए क्योंके सर्जिय शुरू हो गए है और आपको बता है कि सर्जियों में इनके गले वगएरा ज्यादा खराब होने के चांसे होते हैं इस वज़जा से इनको नीम गरम पानी डालना चाहिए ताकि इनके गले भी ना खराब हो और आपको भी बच्चत होती रही है तो आप देख सकते हैं सारे कबुतर नीचे बैठे वे इंशालला जो कबुतर मैंने बांदे उन में से दो तीन कबुतरों के कल मैं पर खोलूंगा इंशालला और बाकी जो है उनके भी एक आध दिन ने पोल दोंगा लेकिन ये आज कल की दिन अच्छे है क्योंकि बहुत ज्यादा शेक्रे वगयरा गूंते हैं इस वज़ा से आप रिस्क नहीं ले सकते हैं कबुतरों पर क्योंकि आपने इस क्योंपर बहुत टाइम अपना कबुतरों को बहुत टाइम दिया होता है और अचानक से वो कबुतर जाया हो जाए किसी वज़ा से त जब यह वाब ने पकड़े हैं या आप नहीं पठ़े हैं तो उनको अभी डराना या उड़ाना नहीं चाहिए तो खेर यह आप शॉक करें सारे कबुतर एकी फ्रेम में आपको नज़रा रहे होंगे कुछ खेर उपर बैठे हैं यह कुछ बाकि सारे नीची गूम रहे हैं जो मस्ती कर रहा है यह मेरे गार का पठा है यह वाला यह इसकी मदर है तो जोड़ देखे है तो उत्र में मस्ती चड़ी हुई है कुछ ओड़ रहे हैं कुछ बैठ रहे हैं यह आप चेक कर सकते हैं मैं कुछ नजदीक बुद दाना डालता हूँ ताकि यह कब उत्र नजदीक आजाए और मेरा गलब है सही ठीक नहीं है खराब है इस वज़ा से मेरी आवास स्लो आ रही होगी आपको फैर तो एक दो तीन दिन में में सैट हो जाँगा तो पिर अच्छी अच्छी मज़े मज यह जो ब्लैक टिल लका कब उत्र है इसके भी मेने पर खुलने है कल इंशाललह और बाकी एको पालिश कब उत्र है सामने है उसके भी पर खुलने है कल इंशाललह खैर आज शॉट वीडियो आएगी तो इसके साथ ही वीडियो का इंड करते हैं अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहे और बिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अलाह आफिज